आज फंडवीस के मामले में मानलीय न्यायले में उन्होंने एक अप्लिकेशन दाकल की जिसमें उनका ये बोलना था कि कोई बिजनस अजिवेशन सत्र का कुछ बिजनस ट्रांजेक्शन बाकी है और उस वज़े से उनको वहाँ पर रहना ज़रूरी है इसलिए हमको आज तक का ये महलत दी जाए कि हम इसमें एक्जम्शन हमारा लगाया जाए तो उन्होंने एक्जम्शन का अप्लिकेशन दिया और उनको एक्जम्शन के अप्लिकेशन पर माननिय कोर्ट ने उनको ऐसे लास्ट चांस उनको दिया है ये आखरी बार उनको एक्जम्शन ग्रांट हो रह जो की कानून का उल्लंगन है और इस तरह से ये कंटेंट आफ कोट कर रहे है तो कोट के अंदर हमने जब इस बात का ध्यानाकरशित किया तो माननिय कोट ने उनके उपर में शोकाउस नोटीस इशू किया देविंदर फंडवीस पर अगली सुनवाई जो है वो है 20 तारिक को इस मामले में जहां उन पर कोट की अउमानना और एन्बीडवल्यू क्यों ना इशू किया जाए इस बात को लेकर अगली तारिक 20 तारिक रखी गई है ये कोट ने लास्ट चांस दिया है तो अगली तारिक पर उनको आज़र होना कंपल सरी है